और अब शुरू करते हैं राजनीति का सफर। उत्तर प्रदेश में कई बरसों से सरकारी नौकरियों की भर्ती प्रक्रिया पर एक अजीब सा अभिशाप नजर आता है। किसी भी विभाग की नौकरी निकले तो वो किसी न किसी वजह से कानून की चौखट तक पहुंच ही जाती है और आवेदन करने वाले लाखों बेरोजगारों की किस्मत अधर में लटकी रह जाती है। आज हम राजनीति में ऐसे ही एक मुद्दे को उठा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में करीब उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती का मामला भी कोर्ट में फंसा हुआ है और अधर में लटकी है चार लाख से ज्यादा बेरोजगारों की किस्मत। शिक्षक भर्ती का मामला बेहद गंभीर इसलिए भी है क्योंकि सीधे तौर पर ये चार लाख से ज्यादा परिवारों से जुड़ा ही है, लाखों करोड़ों बच्चों के भविष्य से भी सीधा जुड़ा है। यानी शिक्षकों की भर्ती का मामला प्रदेश के कमोबेश हर दूसरे परिवार को सीधा प्रभावित कर रहा है। तो आज राजनीति में यही समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्यों नहीं हो पा रही है शिक्षकों की भर्ती और इसके असर से प्रदेश के युवाओं और नौनिहालों को कितना नुकसान हो रहा है। सबसे पहले आपको शिक्षक भर्ती का यह पूरा मामला समझाते हैं, जिसकी वजह से उत्तर प्रदेश के चार लाख बेरोजगारों का भविष्य अधर में लटका हुआ है। करीब साल भर पहले यानी 6 जनवरी 2019 को शिक्षक भर्ती परीक्षा आयोजित हुई। परीक्षा के एक दिन बाद यानी 7 जनवरी को भर्ती के लिए मेरिट तय कर दी गई, जिसके तहत सामान्य और पिछड़ा वर्ग के लिए पैंसठ फीसदी जबकि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए साठ फीसदी कट ऑफ तय किया गया। लेकिन कट ऑफ के आदेश के खिलाफ शिक्षा मित्रों ने कोर्ट में याचिका दायर कर दी। दूसरी तरफ कट ऑफ जारी रखने के समर्थन में बीटीसी और बीएड धारक भी कोर्ट की शरण में पहुंच गए, जिसकी वजह से आज तक शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया अटकी पड़ी है, जबकि यह प्रक्रिया एक साल पहले ही फरवरी 2019 में पूरी हो जानी थी। अब आपको बताते हैं कि आखिर शिक्षक भर्ती का यह मामला क्यों पेचीदा हो गया। सबसे पहले तो यह समझ लीजिए कि अदालत में इस केस को लड़ने वाले चार पक्ष हैं। सरकार को छोड़ दें तो अभ्यर्थियों की तरफ से भी तीन पक्ष हैं। ये तीन पक्ष हैं शिक्षा मित्र, बीटीसी धारक और बीएड धारक। शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में इन तीनों पक्षों की अपनी अपनी मांगे हैं। पहला पक्ष यानी शिक्षा मित्र प्रक्रिया में परीक्षा के बाद कट ऑफ तय करने का विरोध कर रहे हैं और मेरिट के जरिए भर्ती का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा होने पर शिक्षा मित्रों को भर्ती में वेटेज का लाभ नहीं मिल पाएगा। दूसरा पक्ष बीटीएस धारक है, जिनके पास सिर्फ प्राइमरी स्कूलों में ही नौकरी का विकल्प है, इसलिए बीटीसी धारक सहायक शिक्षक प्रक्रिया से बीएड धारकों को अलग करने की मांग कर रहे हैं। जबकि तीसरा पक्ष यानी बीएड धारकों का तर्क है कि किसी भी भर्ती प्रक्रिया में शामिल होना उनका अधिकार है, ऐसे में हर भर्ती में सबको बराबर का मौका मिलना चाहिए।
परीक्षा करवाने के बाद पासिंग मार्क बताया गया। भारत के अंदर पहली ऐसी परीक्षा हुई जिसमें पासिंग मार्क को बाद में निर्धारित किया गया और 7 जनवरी को 6 जनवरी को परीक्षा हुई थी। परीक्षा करवाने के बाद जो पासिंग मार्क निर्धारित हुआ, हम लोग माननीय कोर्ट के दरवाजे पे आए, कोर्ट में अपनी बातों को रखा कि हमारे साथ में जो नियम, जो कानून खुद सरकार ने बनाए थे, उन नियमों का और उन कानूनों का सरकार ने पालन नहीं किया और इसलिए जब माननीय सिंगल बेंच ने इसका परीक्षण किया, दोनों पक्षों की एक लंबी बहस चली, मैराथन बहस चली और उसके बाद माननीय सिंगल बेंच ने हम लोगों के पक्ष में फैसला देते हुए यह कह दिया कि पूर्व में जो नियम बनाए गए थे, मतलब 40 और 45 का एक पासिंग मार्क जो निर्धारित किया था सरकार ने इससे पहले की भर्ती में, और उसके बाद कोई दूसरे नियम बनाए ही नहीं, तो उन्हीं उन्हीं नियमों पे, उन्हीं कानूनों पे ये भर्ती संपन्न होगी, जिसको कि सरकार ने नहीं माना और वो आगे डबल बेंच में चली गई हम लोगों के खिलाफ, जिस पे कि सुनवाई चल रही है अभी।
भर्ती में पार्टिसिपेट कर रहा हूँ। हम लोगों का मामला ये है कि बीटीसी एक ट्रेंड, फुल ट्रेंड टीचर होते हुए भी उसकी जो संभावनाएं हैं उसको कम करते हुए बीएड की एंट्री की गई और बीएड एक ऐसा अभ्यर्थी है जो पूर्ण रूप से अनट्रेंड है बेसिक के लिए। ये माननीय लखनऊ खंडपीठ सिंगल बेंच ने भी अपने जजमेंट में कहा है कि ये अनट्रेंड हैं और इस उनहत्तर हज़ार शिक्षा भर्ती के लिए उचित नहीं है। तो सरकार से हम यही चाहते हैं कि जो हमारी पैरवी बीटीसी की तरफ से की जाए वो एज ए ट्रेंड टीचर के रूप में बीटीसी की पैरवी माननीय न्यायालय में की जाए। देखिए, हमारा जो मामला है वो पासिंग मार्क या कट ऑफ का है ही नहीं है। हमारे बीटीसी में बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो जो सरकार द्वारा लगाई पासिंग मार्क को क्वालिफाई कर रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो नहीं क्वालिफाई कर रहे हैं। हमारा मुद्दा पासिंग मार्क से संबंधित नहीं है। हमारा मुद्दा ये है कि जो बीटीसी की संभावनाएं हैं उनको कम ना किया जाए, क्योंकि बीएड के पास तमाम संभावनाएं हैं, वो इंटर कॉलेज में चले जाएंगे, डिग्री कॉलेज में चले जाएंगे, एलटी ग्रेड कर लेंगे, लेकिन बीटीसी के पास एक सीमित दायरा है और उस सीमित दायरे में आप अनावश्यक अन्य लोगों को ला करके जोड़ रहे हैं। हाँ, इस केस में ऐसे भी लोग हैं जो ये चाहते हैं कि कट ऑफ मेंटेन रहे और कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि डाउन किया जाए इस पासिंग मार्क को।
मैं युक्त मुख्य याचिका करता हूँ और सरकार के जो मानक हैं एज it is उसी मानकों पे हम लोग चाहते हैं कि भर्ती हो, क्योंकि नियोक्ता का एक अधिकार होता है। नियोक्ता हमारा सिर्फ अधिकार है कि परीक्षा में पढ़ना और पास करना और अच्छे अंक प्राप्त करना। उसके अलावा मानक और सीटों का निर्धारण किस हिसाब से भर्ती होगी, ये सारे अधिकार जो हैं वो सरकार के पास सुरक्षित हैं। तो सरकार को सरकार के अधिकार दे दिए जाएं, हमें हमारे अधिकार दे दिए जाएं। और जो एक विरोधी जो विपक्ष है वो आया है सरकार के अधिकारों पर हस्तक्षेप करने के लिए। हम नहीं चाहते हैं कि उन अधिकारों पे कुछ भी उस पर इधर उधर का संशोधन हो और सरकार अपने मानकों पर ही पूरी भर्ती करे। और ये पूरी भर्ती एक साल से ज़्यादा हो गया है, विरोधियों के द्वारा कोर्ट में फंसाई गई है, डेली के डेली उनके द्वारा डेट ली जा रही है। मतलब आज कोर्ट कहती है कि कल आर्गूमेंट पूरे करिए, कल भी वो नहीं पूरे करते हैं, फिर परसों करिए, फिर नरसों करिए, डेली का डेली उनके द्वारा डेट लेके भर्ती को आगे बढ़ाया जा रहा है।
दरअसल इस पूरे हालात के लिए बेरोजगारी सबसे बड़ी वजह है। नौकरियाँ गिनती की होती हैं और उसके दावेदारों की तादाद लाखों में है। ऐसे में शिक्षा मित्र हो या बीटीसी धारक या फिर बीएड धारक, हर पक्ष सरकारी नौकरी के एक भी मौके को हाथ से निकलने नहीं देना चाहता, चाहे इसके लिए कितनी भी लंबी अदालती जंग लड़नी पड़े। और इसी मुद्दे से जुड़े हैं हमारे आज के सवाल कि आखिर यूपी के 4 लाख शिक्षकों का क्या होगा। सवाल यह भी कि जब बच्चों के लिए पास फेल का पैमाना तय होता है तो उनका मास्टर साहब बनने के लिए क्या पैमाना नहीं होना चाहिए? और सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या एक दूसरे की टांग खिंचाई की वजह से अध्यापकों की भर्ती इतने साल से फंसी हुई है? आज की चर्चा के लिए हमारे साथ लखनऊ से जुड़ रहे हैं शिक्षा मित्रों के पक्षकार रिजवान अंसारी। इसके साथ ही ABP Ganga संवाददाता शैलेश अरोड़ा के साथ मौजूद हैं बीटीसी धारकों के पक्षकार आकाश पटेल और बीएड धारकों के पक्षकार अंशु सिंह, भाजपा नेता अशोक पांडे और सपा नेता रईसुद्दीन और हाई कोर्ट के वरिष्ठ वकील मोहित मिश्रा भी इस चर्चा में हमारे साथ शामिल होंगे। सीधा सवाल पहले मैं आपके पास आऊंगा शैलेश, ये जो आपसी टांग खिंचाई में एक अनार सौ बीमार के चक्कर में जो है लड़ाई फंसती जा रही है, इसमें 4 लाख शिक्षकों का भविष्य तो अधर में लटका ही हुआ है, साथ ही साथ जो हमारी पूरी शिक्षा व्यवस्था है जिसकी आवश्यकता है, कहा जा रहा है नॉलेज इंडिया की बात की जा रही है, और इस तरीके से अगर ये टांग खिंचाई चलती रही तो कैसे बात आगे बढ़ेगी और ये संघर्ष कहाँ जाकर खत्म होगा? ये मैं चाहूंगा पहले आप अपनी टिप्पणी दें, उसके बाद वहां जो आपके साथ दो लोग मौजूद हैं, दो पक्षकार, उनसे भी चर्चा करें।
आ, बिल्कुल निश्चित रूप से राज जी, ये जो मामला है ये खाली चार लाख अभ्यर्थियों से जुड़ा हुआ नहीं है, बल्कि जो प्रदेश के एक करोड़ साठ लाख से ज़्यादा छात्र छात्राएं सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं उनसे भी सीधे तौर पर जुड़ा है, क्योंकि आज भी शिक्षकों की भारी कमी है स्कूलों में, ये किसी से छुपा नहीं है। यही वजह है कि जब योगी सरकार आई उसने दो शिक्षक भर्ती निकालने का वादा किया, अड़सठ हजार पाँच सौ पदों की एक भर्ती थी जिसको किया गया और उसके बाद उनहत्तर हजार पदों की एक और भर्ती को निकाला गया।
जी
इसी दौरान 2017 में शिक्षा मित्रों का समायोजन रद्द होता है, सबके सामने ये बातें। उसके बाद भी शिक्षकों की संख्या कम हुई क्योंकि करीब एक लाख सैंतीस हजार शिक्षा मित्र थे जो सहायक अध्यापक बन चुके थे, जो वापस शिक्षा मित्र बन चुके हैं। चार लाख दस हजार से ज्यादा अभ्यर्थी अभी भी एक साल से ऊपर बीत जाता है, इंतजार करते हैं कि कब परिणाम आएगा, कब उनको पता चलेगा कि वो शिक्षक बने या नहीं बने।
जी
अधर में है उनका भविष्य, अधर में है उन डेढ़ करोड़ से ज्यादा छात्र छात्राओं का भी भविष्य जिनकी पढ़ाई प्रभावित होती है इन चीजों की वजह से।
जी
कहीं ना कहीं अभ्यर्थी ये भी मानते हैं कि इसमें सरकार जो है उनकी भी बड़ी लापरवाही है, क्योंकि शिक्षा मित्रों की जो बात है, कहीं ना कहीं तर्क बनता है कि जब परीक्षा हो रही थी तो उससे पहले ही कट ऑफ क्यों नहीं तय कर दी जाती है।
जी।
दूसरी तरफ दूसरा जो पक्ष है कहता है कि सरकार के पास अधिकार है, अपने अपने पक्ष है हर कोई, क्योंकि सीटें लिमिटेड है जैसा आपने भी कहा, और अभ्यर्थी बहुत बड़ी संख्या में है, इसलिए हर कोई चाहता है कि उसको मौका मिले, उसको ये अवसर मिले, नौकरी मिले। सीधे अभ्यर्थियों के पास चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हमारे साथ में इस समय जो बीएड के पक्षकार हैं, इस समय जो याची भी हैं बीएड के, अंशु सिंह, उनके पास चलते हैं, उन्हीं से जानते हैं वो क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि शिक्षा मित्र कह रहे हैं कि चाहे बीएड हो चाहे बीटीसी कोई भी हो, लेकिन कट ऑफ जो 60 और पैंसठ परसेंट की है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो लागू होगी तो उनको वेटेज तक पहुंचने का मौका ही नहीं मिलेगा और ये उनके सामने अंतिम मौका है कोर्ट के आदेशानुसार।
जी शैलेश। जी। ठीक है। जी, सवाल ले लिया जाए उनसे। जी।
अंशु, सबसे पहले आप बताओ, बीएड के अभ्यर्थियों के लिए दो बातें, एक तरफ कहा जाता है कि कट ऑफ नहीं होनी चाहिए, दूसरी तरफ बीटीसी वाले भी आपका विरोध कर रहे हैं कि बीएड वाले अनट्रेंड है, उनको नहीं होना चाहिए भर्ती में।
देखिए सर, आपके चैनल के माध्यम पर मैं सबसे पहले कुछ बातें स्पष्ट करना चाहूँगा कि जब भर्ती का नोटिफिकेशन आया, नोटिफिकेशन आने के बाद क्या हुआ, अब एक पक्ष है शिक्षा मित्र का, एक है बीएड का और एक है बीटीसी का। शिक्षा मित्र इसमें एक ऐसा पक्ष है जिसको डेढ़ सौ नंबर के पेपर में साढ़े बासठ अंक का एक भारांक मिल रहा है, जो माननीय एपेक्स कोर्ट के द्वारा दिया गया है, और उसको ना ही राज्य सरकार डिनाई कर रही है, ना ही बीएड डिनाई कर रहा है, ना ही पास बीटीसी डिनाई कर रहा है।
जी।
लेकिन अब क्या होता है, जैसे आप एक परीक्षा में बैठते हैं तो अब आपको अगर साढ़े बासठ अंक का वेटेज दिया जा रहा है, जो कि एक भारी भरकम वेटेज है, उस पर अगर सरकार आपसे कुछ मानक तय कराती है, कुछ योग्यताएं आपके, कुछ क्वालिटी तय कराती है कि वो कहती है कि नहीं आपको नब्बे और सत्तानवे का मिनिमम क्वालिफाइंग लाना है, उसके बाद आपको हम वेटेज देंगे, और उस वेटेज को पाने के बाद आपका सिलेक्शन श्योर हो जाता है। तो उस वेटेज को पाने के बाद जब आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा तो मेरे हिसाब से सरकार का लगाया हुआ ये मानक गलत नहीं है। ये हमारी पहली बात। और जैसे ये कहते हैं कि नहीं बीएड है तो बीएड को प्राइमरी में आने का अधिकार नहीं है, तो मैं अपने भैया को बताना चाहूँगा जो पक्षकार हैं कि बीएड जिस तरह से प्राइमरी में शामिल हुआ है उसी तरह से बीटीसी को संशोधन के तहत जूनियर में शामिल किया गया है। तो ये सरकार एक अच्छी सरकार है मेरे नज़रिए में। इसने क्या किया है, ओपन चैलेंज लाया है, हर जगह पे सबको नौकरी मौके दिए हैं।
शैलेश, बीटीसी से जो अभ्यर्थी हैं उनसे भी सवाल ले लिया जाना चाहिए।
आप आइए, अपना कंपटीशन बीट करिए, कंपटीशन बीट करके आप आगे आइए।
जी शैलेश, जो बीटीसी,
बिल्कुल निश्चित रूप से आ, हमारे साथ में बीटीसी के बीटीसी के जो अभ्यर्थी जी आ, आकाश पटेल से हम बात करेंगे जो बीटीसी के पक्षकार है, इस केस को लड़ रहे हैं।
जी आप सवाल
जी आकाश, आप बताइए, आप क्या कहना चाहते हो, ये जो पूरा विवाद चल रहा है, आपको इसकी मुख्य वजह क्या लगती है और आप लोग की मांग क्या है?
देखिए, जो इसकी मुख्य वजह है वो है 28 जून 2018 का राजपत्र, जिसमें साफ तौर पर ये लिखा है कि बीएड के अभ्यर्थियों पर न्यूनतम अर्हता प्राथमिक के लिए विचार किया जाएगा। और विचार कब किया जाएगा, ये, ये एक ये कोर्ट का विषय है कि विचार कब किया जाएगा। तो उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा, तो जो are, are, R T act 2009 है, उस, उसमें धारा 23 की उपधारा 2 के अनुसार ये कहा गया है कि अगर बीटीसी अभ्यर्थी किसी राज्य में पर्याप्त मात्रा में नहीं है, तब आप बीएड को ला करके एक चैलेंजिंग तौर पे आप प्राथमिक में शामिल कर सकते हैं। लेकिन हमारा मानना ये है कि बीटीसी के माध्यम से हम केवल यही कहना चाहते हैं कि जैसे बीएड का क्या है कि मतलब जो उनके पास संभावनाएं हैं, फिर वही चीज़ आ जाएगी कि जैसे अभी अंशु जी ने कहा कि जूनियर में शामिल कर दिया गया है, लेकिन आप ये देखिए कि आपके पास कितनी ज़्यादा संभावनाएं हैं।
ठीक। ठीक है, चलिए मामला जी।
आप इंटर कॉलेज में जाएं, आप एलटी ग्रेड में जाएं, आप योग्य हैं तो आप जाकर के वहाँ योग्यता दिखाएं प्राथमिक में।
जी जी शैलेश, शैलेश, कुल मिला के जो बात आप कह रहे थे और जो बात हम बताने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि यहाँ देखिए भविष्य एक वर्तमान है और एक भविष्य है, और जिसकी पटकथा अतीत की गलतियों में लिखी गई है, जिसमें वर्तमान भी खराब हो रहा है और भविष्य भी खराब हो रहा है, और अदालती चौखट पर जाके लड़ाई इस तरीके से जटिल हो गई है कि किसी के भी पक्ष या विपक्ष की बात नहीं है, यहाँ हर शख्स पढ़ाना चाहता है और बाकी पढ़ने वाले इंतजार कर रहे हैं। तो शिक्षा मित्रों के जो पक्षकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, रिजवान अंसारी। रिजवान, आपकी क्या समस्या है और आखिर आपके लिए तो एक अदद नौकरी का सवाल है जो सबसे बड़ी चीज है, ये कोई छोटी चीज नहीं है। हर युवा, हर नौजवान उसके लिए सबसे बड़ी चीज होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये भविष्य का भी सवाल है। तो अर्हता जो सरकार की तरफ से जो रखी जा रही है उसको लेकर विरोध क्यों? अच्छे शिक्षक क्यों नहीं होने चाहिए?
बिल्कुल, आवाज़ नहीं आ रही है।
जी रिजवान, आप बोलिए, आपकी आवाज यहाँ आ रही है।
जी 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 बिल्कुल, मैं बताना चाहूँगा कि हमारा किसी भी प्रकार का विरोध नहीं है। हमारा केवल सीधा सा ये कहना है कि नियम बनाने का अधिकार सरकार के पास में है और सरकार चूंकि एक बार जो नियम आपने बना दिया फिर उन नियमों को मानने की जिम्मेदारी भी सरकार की बन जाती है। और यही बात हमने माननीय न्यायालय में कही और न्यायालय ने हमारी बातों को माना भी।
जी।
पूरा मामले पे अगर आप नज़र डालें तो मैं बताना चाहूँगा आपको 25 जुलाई 2017 से ये के, ये पूरी स्क्रिप्ट स्टार्ट होती है जब शिक्षा मित्रों का समायोजन निरस्त हुआ। दुनिया ने और आपने भी और पूरे प्रदेश ने ये जाना कि शिक्षा मित्रों को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने निकाल दिया, लेकिन आ, उस जजमेंट पे अगर आप नज़र डालेंगे तो उसी जजमेंट में शिक्षा मित्रों को सुप्रीम कोर्ट ने कुछ चीज़ें दी थी, जैसे आपको एज रिलैक्सेशन, दो लगातार भर्तियों में मौका और कुछ वेटेज।
जी। जी।
एक लाख सैंतीस हजार पाँच सौ पदों पे शिक्षा मित्रों का समायोजन क्वेस हुआ। समायोजन क्वेस होने के बाद में चूंकि डायरेक्शन था सुप्रीम कोर्ट का, सरकार को उसका पालन करना था और सरकार ने उसके अनुपालन में बीसवां एक संशोधन किया अपनी बेसिक शिक्षा नियमावली में, और उसमें लिखा कि हम माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुपालन में दो भर्तियां करने जा रहे हैं, जिसका पहला पार्ट अड़सठ हजार पाँच सौ आपने किया।
जी रिजवान। हम्म।
हमारा सीधा सा ये कहना है कि जब आपने अड़सठ हज़ार पाँच सौ में भर्ती करते टाइम, परीक्षा कराते टाइम नियम बना दिए और उसके बाद उन नियमों में कोई नए नियम आपने बनाए नहीं, एक भर्ती आपने कर ली, जब दूसरी भर्ती आप करने चले गए उनहत्तर हज़ार की भर्ती, उससे पहले आपने कोई नया नियम ऐसा बनाया नहीं, जबकि उसमें पहले बना दिया था।
हम्म। ठीक है। जी।
आपको अगर कोई पासिंग मार्क बढ़ा के लेना था, हम तैयार हैं देने के लिए, आप कितना भी बढ़ा के ले लो, लेकिन आपको नियम पहले बताने होंगे खेल स्टार्ट होने से पहले।
जी। ठीक है। ठीक है। ठीक है।
हमारी यही केवल इतनी बात है कि हमें जो भी नियम आप खेल के निर्धारित करिए, आप उन नियमों का पालन करिए और सरकार जी।
जी रिजवान, आपकी बात समझ में आ गई। थोड़ा सा इसके जरा कानूनी, जी रिजवान, इसके थोड़ा कानूनी पहलुओं को भी समझ लेते हैं, क्योंकि देखिए आप शिक्षा मित्रों के पक्षकार हैं, हमारे पास बीटीसी के भी पक्षकार हैं और बीएड के भी पक्षकार हैं, हमारे साथ यहाँ पर वकील भी हैं मोहित।
जी। जी। जी।
मोहित, ये जो अखाड़ेबाजी एक तरीके से नौकरी के लिए पहले तो बच्चा पढ़ाई करे, पढ़ते पढ़ते वो युवा बने, युवा बनने के बाद वो रोजगार के लिए लड़ाई करे, और वहां पर भी मेरिट की तो बात आप जाने दीजिए कि नियमों को लेकर जो ये पूरा एक तरीके से जटिलता जो फैली है, इसके लिए जिम्मेदार कौन?
जी। जी।
आप कह सकते हैं सिस्टम, पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे पर लगा देंगी, लेकिन जो अभी इसका मौजूदा स्टेटस क्या है, इसका कहीं अंत होता दिखाई पड़ता है? क्योंकि सवाल यहाँ पे वर्तमान भी खराब हो रहा है और भविष्य भी खराब हो रहा है।
आपकी बात सही है राजकिशोर जी, इसमें पूर्णतया से देखा जाए तो राज्य सरकार के अधिकारी वो जिम्मेदार हैं, क्योंकि आवाज मिल रही है बढ़िया?
हम्म। जी हाँ बिल्कुल, बात बोलिए मोहित, आवाज आ रही है।
हाँ, क्योंकि वो अधिकारी जिम्मेदार हैं, क्योंकि जो रिजवान ने कहा, हाँ हाँ रिजवान ने जो कहा कि जो नियमावली, एक्चुअली ये विज्ञापन निकलता है एक दिसंबर को, पाँच तारीख से फॉर्म भरने प्रारंभ होते हैं, छः तारीख को परीक्षा होती है और छः तारीख को परीक्षा के बाद में सात सात तारीख को जो है, सात तारीख को वो डिसाइड करते हैं कि ये मानक होगा।
जी। हम्म।
हम आपको बता दें कि पाँच तारीख को ही बोर्ड के सेक्रेटरी, जो एजुकेशन एक्ट, जो बेसिक एजुकेशन एक्ट है, इसको जो मेंबर सेक्रेटरी हैं वो ऑथराइज किए गए हैं, उन्होंने पत्र लिखा शासन को, कहा कि साहब परीक्षा हो गई है, अब क्या मानक परीक्षा होने वाली है।
जी। हम्म।
जबकि क्लॉज सेवन में साफ साफ लिख ये नहीं दिया गया कि ये परीक्षा के कटांक, मतलब ये कट ऑफ होंगे या इस, इस मेरिट मिनिमम मार्क्स इस होंगे, ये होंगे चालीस सौ।
ठीक है मोहित, हाँ।
चूंकि 2018 में अड़सठ हजार पाँच सौ, दो हज़ार अठारह में अड़सठ हजार पाँच सौ अभ्यर्थियों की परीक्षा जब हुई, जिसमें से इकतालीस हजार पाँच सौ छत्तीस अभ्यर्थी सेलेक्ट किए गए, मतलब उनको क्वालिफाई किया गया मिनिमम मार्क्स में। उस दौरान इन्होंने 40 और 45, यानी कि जनरल कैंडिडेट के लिए 45% मार्क्स और ओबीसी या एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए 40% मार्क्स क्वालिफाइंग रखे।
जी। चालीस फीसदी मार्क, जी जी। तो
ये पूरा जो मामला रिजवान ने कहा, ये, ये पूरा जो मामला जुड़ा हुआ है वो एक रिट हुई आनंद यादव की।
हम्म।
आनंद यादव के पक्ष में जब फैसला हुआ हाई कोर्ट की फुल बेंच से सन 2015 में।
नहीं मोहित, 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 मो, मोहित, मोहित, यहाँ ये समझना होगा कि हम अदालत में मुकदमा नहीं रख रहे, बल्कि आम लोगों को, आम लोगों की भाषा में ये जो इसकी जटिलता है, जो समस्या है, उसकी तरफ हम एक तरीके से आईना दिखा रहे हैं, उस पर हम रोशनी डाल रहे हैं। तो उस लिहाज से इसका अब समाधान क्या हो सकता है आपकी नज़र में, जल्दी से ये बताएं, फिर मैं आगे बढ़ूं।
समाधान इसका यही है कि या तो सरकार का जो अभी जो एक सिंगल बेंच का जो डिसीजन आया उसके मुताबिक तो ये है कि भाई उन्होंने कहा कि हम इसको सरकार 40 और 45 का ही कट ऑफ माने।
ठीक है।
एमिकेबल सोल्यूशन इसका यही है कि सरकार इसको कट ऑफ को मांगे, क्योंकि लंबी कानूनी पेचीदगियों में पढ़ करके अगर मान लीजिए डिवीजन बेंच, उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट, लंबी कानूनी पेचीदगियों में पढ़ करके इससे एक बड़ा जो हल निकलने वाला अभी भविष्य में होता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि इसके बाद स्पेशल अपील का डिसीजन आने के बाद में सुप्रीम कोर्ट का भी रास्ता खुला हुआ है।
जी। चलिए, हमारे साथ भाजपा और सप जी जी मोहित, जी मोहित, मैं फिर आता हूं आपको। हमारे साथ भाजपा और सपा के नेता भी मौजूद हैं, उनसे मैं मिलूं, उन, उनके पास मैं आऊंगा। लेकिन शैलेश, एक बार आपकी संक्षिप्त टिप्पणी जो मोहित समाधान बता रहे हैं, और आप चूंकि इस पूरे मामले की तह तक गए हुए अलहदा पत्रकार हैं पूरे उत्तर प्रदेश में, आपके लिहाज से इसके लिए क्या रास्ता हो सकता है और अब ये फंसता जाएगा या वाकई समाधान की कोई आपको उम्मीद दिखाई पड़ रही है?
देखिए राज जी, इस बात से इनकार तो नहीं किया जा सकता कि देखिए सबसे आसान तरीका है इस भर्ती की पेचीदगियों को समझने का, इससे पहले वाली भर्ती का उदाहरण हम ले लें।
हम्म। जी।
पहले जो भर्ती हुई अड़सठ पाँच सौ की, उसमें सारी नियमावली पहले से तय थी, उसके बाद में भर्ती की गई, किसी तरह की पेचीदगी नहीं आती है, प्रक्रिया पूरी होती है, आज शिक्षक नौकरी कर रहे हैं, एक साल से ऊपर हो चुका है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
तो फिर ऐसा क्या हुआ कि दूसरी भर्ती में पेचीदगियां आ गई?
जी।
जाहिर सी बात है, सबसे पहले बात यही उठकर आती है कि दूसरी भर्ती में एक मुद्दा उठा, एक मुद्दा मिल गया अभ्यर्थियों को कि आखिर नियमावली बाद में क्यों तय हुई, कट ऑफ क्यों तय हुई।
जी।
सरकार कहती है कि हमें अच्छे शिक्षक चाहिए, इसलिए हमको कट ऑफ रखनी पड़ेगी, अभ्यर्थियों की संख्या ज्यादा है, तो आपने पहले से कट ऑफ क्यों नहीं तय की थी?
जी। हम्म।
अगर कट ऑफ पहले से तय होती तो शायद ये विवाद इतना नहीं बढ़ता, अभ्यर्थियों के पास इस विवाद को लेकर इतना मुद्दा नहीं होता।
ठीक है।
तो ये एक बड़ी चीज है। दूसरी चीज, अभ्यर्थियों का ये कहना है कि शुरू में जब इस केस की पैरवी हो रही थी, सरकार की तरफ से जो वकील थे उनकी तरफ से पक्ष रखने में डिले किया गया, कहीं ना कहीं जो तारीख लगती थी उस पर समय से ना पहुंचना, ये अभ्यर्थियों के इस तरह के भी आरोप है।
जी। हम्म।
तो कहीं ना कहीं सरकार और जो विभाग के अधिकारी हैं उनकी लापरवाही इसमें बिल्कुल सामने आती है और इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि कहीं ना कहीं विभागीय अधिकारियों की लापरवाही थी जो इस भर्ती में इतनी पेचीदगियां आई, जो ये भर्ती इतनी कॉम्प्लिकेटेड हो गई और उसके बाद आज 4 लाख से ज्यादा अभ्यर्थी सफर कर रहे हैं।
जी। ठीक है शैलेश। जी शैलेश, बिल्कुल, करे कोई और भरे कोई, और यहाँ भरे कोई क्या पूरा समाज भर रहा है और भुगत रहा है। लौट कर आएंगे छोटे से ब्रेक के बाद में, तो भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के नेता भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनके नजरिए से देखेंगे कि इस मसले का क्या हल निकल सकता है और उनका क्या कहना है। कहीं मत जाइएगा, बस लौट के आ रहे हैं तुरंत।
एक बार राजनीति में आप सबका फिर से स्वागत है और बिना देर गवाए मैं भारतीय जनता पार्टी के नेता अशोक पांडे आपकी तरफ आऊंगा। जो बात शैलेश ने कही वो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये जो वर्तमान और भविष्य दोनों जो पिस रहे हैं सरकार या सिस्टम की गलतियों की वजह से, ये राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप तो लगते रहेंगे, लेकिन इसके लिए जिम्मेदार कौन और इसका समाधान कैसे निकालेंगे आप?
राजकिशोर जी, बड़ा ही उपयुक्त प्रश्न आपने रखा है और मैं सभी शिक्षा मित्रों से उनकी बातों को सुन भी रहा हूँ और तब से समझ रहा हूँ और सभी शिक्षा मित्रों को ये कहना भी चाह रहा हूँ कि समायोजन सबका हो रहा है, देर सवेर सभी के लिए सरकार चिंता कर रही है।
जी।
सपा सरकार में भी जो अवैध समायोजन माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा शिक्षा मित्रों को बाहर किए जाने का जो आदेश हुआ था, उससे भी जो स्थिति थी उसमें गुणात्मक सुधार करते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी ने मानदेय भी दिया और इतना ही नहीं, शुरू से ही उनकी समस्याओं को लेकर के वो गंभीर रहे हैं और उस पर गुणात्मक सुधार भी कर रहे हैं।
जी।
चाहे विद्यालयों में उनके स्थानांतरण की व्यवस्था की बात हो, जिनका समायोजन नहीं हुआ है उनको समायोजित करने की बात हो, और चाहे इनका जो बेहतरी के लिए हमने ये भी व्यवस्था रखी कि जो 60 अंक और पैंसठ अंक भी दिए, इसके साथ में इनको ओपन कंपटीशन में आने के लिए भी कहा गया कि आप उसमें आइए।
जी।
क्योंकि देखिए जो सबसे बड़ी बात है, ये आप इससे अच्छी तरह समझेंगे राजकिशोर जी कि ये भाई देश के भविष्य का सवाल है और शिक्षा में सुधार माननीय योगी आदित्यनाथ जी का पहला काम है। वह चाहे नकल विहीन परीक्षा कराने की बात रही हो और चाहे समानता के रूप में समान शिक्षा प्रणाली को डेवलप करने की बात रही हो और चाहे स्थानांतरण नीति को स्पष्ट करने की बात रही हो, हम पूरे तौर पर जी सर, जी राजकिशोर जी
अशोक जी, अशोक अशोक जी, अशोक जी, अशोक जी, अशोक जी, जी, अशोक जी, अशोक जी, दिक्कत यह है कि मतलब वो राजनीति का अपना एक फलसफा होता है, उसकी अपनी एक शैली होती है कि <laughs> मौका मिला नहीं आप तकरीर करना शुरू कर देते हैं, वो आपका हक है, आप करिए, मुझे उसमें कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन प्रश्न जो सबसे बड़ा है कि सब कुछ आपकी प्राथमिकता है, आप बहुत अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। हो ये रहा है कि मौजूदा जो युवा नौजवान अदालत में अपना पैसा और अपना वक्त लगाकर लड़ रहा है, बच्चे शिक्षा से वंचित हैं और वो नौकरी से वंचित हैं। आखिर ये बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन उनको अच्छा मिलेगा कब?
वही मैं कह रहा हूँ, जो पिछली सरकारों की संवेदनहीनता रही है और जो इन्होंने इस बिना मानक को पूरा किए हुए जिस तरह से इनको इनको भर्ती किया राजनीतिक वोट बैंक के कारणों से, उसका आज खामियाजा पूरा समाज भुगत रहा है।
जी।
आज जो शिक्षक बनेगा वो आगे बत्तीस साल तक शिक्षक शिक्षा देगा और वो बच्चों को शिक्षित करेगा।
जी।
तो क्या आप समझ सकते हो कि ये कितना गंभीर व्यवस्था है, कितना गंभीर प्रश्न है सरकार के सामने भी।
ठीक है।
और ये भी मैं कहना चाहता हूँ पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कि किसी के साथ अन्याय नहीं होने दिया जाएगा। कुछ ना कुछ करके लोकतंत्र में सबका रास्ता बनाने का व्यवस्था रहती है और हम उसको संवेदनशीलता के साथ पूरे तरह से हम उनके साथ हैं और पूरी तरह से शिक्षा मित्रों के प्रति हमारी सहानुभूति है, उसी सहानुभूति से हम आगे बढ़ रहे हैं।
रईसुद्दीन जी, ठीक है। अश, जी। जी जी अशोक जी, ठीक ठीक है अशोक जी, ठीक है अशोक जी, आपकी सहानुभूति का असर क्या होता है ये देखना पड़ेगा। लेकिन रईसुद्दीन जी, आप हंस सकते हैं, आप भारतीय जनता पार्टी प्रवक्ता ने जो कहा उनकी बात पे हंस सकते हैं, लेकिन इस पूरे झगड़े की जड़ और इसकी जो आधारशिला रखी गई वो आपकी सरकार के दौरान ही रखी गई है।
जी जी जी।
बात यहाँ किसी सरकार की नहीं, पूरे सिस्टम की हो रही है। अगर आपने सतर्कता बरती होती तो शायद ये यहाँ पर इस तरीके से शिक्षा मित्र ना बैठे होते और शैलेश के साथ में वहां पर बीएड और बीटीसी धारक वहां खड़े ना होते। ये जो कमियां सुप्रीम कोर्ट ने आपके ऊपर निकाली हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं निकाली हैं, तो इसके लिए जिम्मेदार आप, आप हंस कैसे सकते हैं?
आदरणीय राजकिशोर साहब,
जी।
जिस तरीके की अभी स्पीच दे रहे थे भारतीय जनता पार्टी के लोग, श्री पांडे जी, हमारी सरकार के अंदर 2016 में हमने 12,460 नौकरियां दी थी।
जी।
उनको जब 22 मार्च को 2017 में कट ऑफ लिस्ट आ गई, शॉर्ट में बता रहा हूँ आपको, और तेईस और तेईस मार्च को सरकार बन जाती है, उन्होंने तत्काल आते ही इस पर रोक लगाने का काम किया।
जी जी। जी। जी।
ये कहाँ का न्याय है? ये लोग भाषण दे सकते हैं, ये लोग जो है जुमला कह सकते हैं, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से कुछ करने को तैयार नहीं है।
तो समायोजित कर दिया गया है।
लोगों का भविष्य भी खराब हो रहा है, वर्तमान तो खराब है ही, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, बड़ी जिम्मेदारी, 200 करोड़ रुपए उन विद्यालयों को देने की कहा था जो वित्त विहीन थे, उनको तत्काल प्रभाव से बजट से भी निकाल दिया गया।
रईसुद्दीन जी, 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 दिक्कत यह है कि सरकार वादे करती है, विपक्ष आरोप लगाता है।
जी जी जी।
इन वादे और आरोपों के बीच में, जैसे यहां आपके बीच में शिक्षा मित्रों के पक्षकार रिजवान अंसारी पिस रहे हैं या बाहर खड़े हुए हैं सड़क पर शैलेश अरोड़ा के साथ में बीटीसी और बीएड के लोग, तो फर्क क्या है? राजनीति तो अपना काम करके चली जाती है, लेकिन भुगतता युवा और बेरोजगार है।
नहीं, हमारी सरकार बड़ी संवेदनशील थी। इन शिक्षा मित्रों के मानदेय भी ये दिए गए थे और शिक्षा मित्रों के साथ साथ हमने शिक्षा में सुधार की जो प्रक्रिया थी उसको पूरा करने की भी पूरी चेष्टा की और हमारी ईमानदारी के साथ हमने इन लोगों का साथ देने की कोशिश की।
जी। अशोक जी,
शिक्षा और शिक्षकों को, जबकि 4000
अशोक जी आपकी गलती
बारह
उर्दू उर्दू
है,
हजार चार सौ, बारह
शिक्षकों की भी नियुक्ति की गई,
सीधा सीधा कह रहे हैं वो।
हजार चार सौ बच्चों की जो बात ये कह रहे हैं
जब सरकार आई तो उनको भी निकाल दिया गया।
जी।
राजकिशोर जी, जो ये बारह हजार चार सौ की बात कह रहे हैं, उन सारे शिक्षकों का समायोजन हो चुका है।
चार चार हजार चार हजार
ये गलत
जी।
उर्दू शिक्षकों को दिया गया।
मिथ्या आरोप लगा रहे हैं और मिथ्या जानकारी रख के आए हैं।
बारह हजार चार सौ साठ हमने लगाए थे बारह मार्च में।
ये विषय उस विषय से पूरी तरह अलहदा है, ये वो विषय नहीं है।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो अखिलेश यादव सरकार की गंदी राजनीति थी, उसके कारण ही आज शिक्षा मित्र परेशान घूम रहा है।
चलिए। ठीक है,
आपने उनको वोट बैंक समझ के जिस प्रकार से उनका दुरुपयोग किया है और शिक्षा का उपहास करके आपने जो गुणात्मक शिक्षा का जो जो, जो नीचे तरह गिराया है उसकी व्यवस्था
अब गलती राजनीति कौन कर रहा है ये तो आपको मालूम है। केवल जुमलेबाजी करने के अलावा कुछ विकास कार्य करके
चलिए
आपके सामने है।
दिखाया तीन साल के अंदर तो आप
आप बारह हजार
ठीक है,
बताइए,
चार सौ की बात कर रहे हैं, आप
ठीक है,
आपने कुछ करके दिखाया हो तो बताइए।
बारह हजार चार सौ शिक्षक की बात कर रहे हैं।
अरे
चलिए
बारह हजार चार सौ शिक्षक का समायोजन
देखिए तमाम कुछ भी नहीं हो रहा,
चलिए, फिर बात यहाँ
तभी कर दिया गया था, तभी कर
सब लोग सब लोग
बेरोजगारी और शिक्षा की हो
दिया गया था। उनमें हमने
परेशान हैं, शिक्षा
रही है।
ये देखा था कि वो
शिक्षक परेशान है,
चलिए मैं शैलेश, मैं
गुणवत्ता परक थी कि नहीं थी।
शिक्षा मित्र परेशान है, बेरोजगारी।
फिर आपकी तरफ रुख करता हूँ। शैलेश, फिर मैं आपकी तरफ रुख करता हूँ रिजवान के पास। रिजवान, मैं आऊंगा आपके पास, क्योंकि निश्चित तौर पे आपकी बात सुनने के लिए और आपकी बात सुनाने के लिए और समाधान की राह तलाशने की दिशा में एक विमर्श के लिए ही आज का हम ये शो कर रहे हैं। शैलेश, आपने राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप सुन लिए हैं, लेकिन ये मेरे ख्याल से जो सुन पा रहे हो आपके साथ में जो खड़े हुए हैं वहां पर बीटीसी और बीएड के लोग खड़े हुए हैं, उनकी क्या आशाएं हैं, वो क्या चाहते हैं, क्या करेंगे? जिस तरीके से कोर्ट में मामला चल रहा है ऐसे तो किसी को कुछ मिलने वाला, हासिल होने वाला नहीं है, तो इसका आखिर रास्ता क्या निकलेगा, किस तरीके के भाव उनके मन में चल रहे हैं, जरा एक बार जल्दी से बात करके उसको भी सुनाया जाए दर्शकों को।
बिल्कुल, निश्चित रूप से हम बात करेंगे राज जी, और सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं, कुछ और अभ्यर्थी भी हैं उनके पास भी।
जी
ये बताइए कि राजनीतिक दल राजनीति करते हैं इन मुद्दों को लेकर, कोर्ट में केस चल रहा है, असल में आप लोग अब क्या चाहते हैं, आप लोग सरकार से क्या चाहते हैं भर्तियों को लेकर?
हम लोग राजनीतिक दल जो राजनीतिक <clears throat> राजनीति करते हैं, तो पिछली सरकार ने जो किया उससे अब इस सरकार को हम लोग के भविष्य को देखते हुए उनकी जो गलतियां हो गई हैं तो उसको अब बार बार दोहराते हैं ना, हमारे भविष्य को देखते हुए हमारे भविष्य को सुदृढ़ करें। हम ये चाहते हैं कि जैसे अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जब चालीस पैंतालीस वो विज्ञापन में लिखा था, किसी भी भर्ती के विज्ञापन ही मूल जान पूरा जान होती है। सुप्रीम कोर्ट के कई फैसले हैं कि जो विज्ञापन जारी होता है तो नियमावली पहले बन जाती है, नियमावली बनाने के बाद विज्ञापन जारी होता है, जो विज्ञापन बनता है उसी पे भर्ती होती है। इनको क्या जल्दी थी कि पहले विज्ञापन जारी कर दिया, बाद में नियमावली बना रहे हैं।
कुछ और लोगों से भी बात करते हैं राजी, यहाँ पर और भी बहुत से अभ्यर्थी हैं। आपका नाम?
पंकज कुमार, मैं एक अभ्यर्थी हूँ।
पंकज, आप बताएं, आप बीटीसी के, बीएड के हैं या शिक्षा मित्र हैं? सबसे पहले आप एक अभ्यर्थी हैं, एक युवा है जिसको रोजगार की तलाश है, आप क्या चाहते हैं सरकार से इस पूरे मुद्दे को लेकर? राजनीति होती है अपनी जगह, आप क्या चाहते हैं?
मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से, सबसे मेन मुद्दे की बात अगर करी जाए तो कटाफ की बात कहते हैं कि पहले लगा देना चाहिए था। जैसे हमको नहीं मालूम था, बीएड अभ्यर्थियों को नहीं मालूम था कि साठ पैंसठ कटाफ लगेगा, बीटीसी को भी नहीं मालूम था, शिक्षा मित्रों को भी नहीं मालूम था कि कटाफ क्या लगेगा। जब हमको कटाफ लगने से कोई दिक्कत नहीं है तो इन शिक्षा मित्रों को और ये जो जो फेल हो गए हैं बीटीसी के अभ्यर्थी या शिक्षा मित्र, वो अब ये कह रहे हैं कि कटाफ हमको नहीं बताया गया। ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। हम एक सामान्य अभ्यर्थी के नाम के कह रहे हैं कि अगर अपने उत्तर प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था देखी जाए, पायदान किस पायदान पर लटकी पड़ी है किसी को नहीं दिखता। सबको अपनी अपनी नौकरी चाहिए, चाहे शिक्षा व्यवस्था भाड़ में चली जाए, केवल नौकरी चाहिए बस, और किसी
जी
कुल मिला के आप लोग भी पिस रहे हैं।
नौनिहालों को भविष्य का कोई खिलवाड़ नहीं हम चाहते हैं।
आप बताइएगा जल्दी से, संक्षेप में बताइएगा कि क्या समाधान आप लोग को लगता है इस पूरे प्रकरण का, क्योंकि तीनों पक्षों के अपने मुद्दे, अपनी मांग है, लेकिन समाधान क्या हो सकता है?
समाधान यही है, देखिए सबसे पहले तो जो ये कटाफ कटाफ कह रहे हैं, कटाफ है नहीं। नियमावली में सीधा सा और साफ सा ये लिखा है कि एक उत्तीर्णांक है और उत्तीर्णांक कटाफ में बहुत अंतर है। सामान्य भर्ती से भी अगर कोई पूछ ले तो उत्तीर्णांक होता है परीक्षा के पहले और कटाफ लगाया जाता है फाइनल मेरिट।
शैलेश, एक सवाल पूछा जाए इनसे। शैलेश, मेरी तरफ से एक सवाल पूछ लें, बात पूरी करने दें।
जी
सवाल सवाल पूछ लें कि जिनको अगर बच्चों के लिए अर्हता जरूरी है, बच्चों के लिए मेरिट जरूरी है, उनको पढ़ाने के लिए अगर शिक्षक उपयुक्त नहीं होंगे, सिर्फ नौकरी के नाम पर भी तो ये नहीं किया जा सकता ना।
जी
तो इसके लिए सिर्फ अपनी नौकरी के लिए क्या ये उचित होगा कि बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जाए? बाकी उनका समायोजन सरकार करे वो एक अलग विषय है, लेकिन यहाँ पूरी शिक्षा व्यवस्था का भी प्रश्न है। ये सवाल भी उनके उनसे पूछ लिया जाए।
बिल्कुल, निश्चित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न भी है ये। आप से एक बार बात करेंगे, क्या नाम है आपका?
दिनेश कुमार।
दिनेश जी, एक चीज ये बताइएगा, बच्चा जब क्लास में पढ़ता है तो एक उसके लिए पैमाना होता है कि कितने अंक आएंगे तो वो पास होगा। फिर जिस शिक्षक पर करोड़ों बच्चों के भविष्य की जिम्मेदारी है, लाखों करोड़ों बच्चों के लिए, उसके लिए पैमाना क्यों नहीं होना चाहिए?
पैमाना तो बाद में बनेगा अभी इस भर्ती में। अभी इंटर का, हाई स्कूल का, बीए का, उसके बाद जो है बीटीसी का, और 60 परसेंट इस भर जो परीक्षा हुई है इसके अंक जोड़े जाएंगे, तब जाके कट ऑफ बनेगा। उस कट ऑफ को जो प्राप्त करेगा वही शिक्षक बनेगा। और ये भर्ती केवल पास करने से कोई शिक्षक नहीं बनेगा। अगर एक लाख इस परीक्षा में पास हो गए वो शिक्षक नहीं बनेंगे, केवल उनहत्तर हज़ार बनेंगे। उनके लिए जो है कट ऑफ बाद में भी जारी की जाएगी, जो इसमें साफ साफ लिखा हुआ और अड़सठ हज़ार पाँच सौ में हुआ है। चालीस पैंतालीस उसमें बता दिया गया था पहले परीक्षा से, और इसमें कुछ नहीं बताया गया। एक प्रकार से बेईमानी हो गई।
आप भी मानते हैं कि एक पैमाना होना चाहिए शिक्षक बनने का?
हाँ, पैमाना होना चाहिए, पैमाना हम लोग पूरा भी करते हैं। टेट एनसीटी की जो मान्यता है, टेट शिक्षक पात्रता परीक्षा है, वो हम लोग पास कर चुके हैं। वो बराबर कह रहे हैं कि भर्ती में इनको शामिल किया जाए, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दो बार इनको मौका दिया जाए, इनको कटाफ दिया जाए।
जी।
कटाफ और क्यों दिया? क्योंकि हम लोग 20 साल से पढ़ा रहे हैं, आज भी उसी स्कूल में हैं।
शैलेश, बीएड के अगर कुछ अभ्यर्थी हो तो उनसे भी बात कराई जाए जरा।
ये लोग कह रहे हैं कि नहीं, मानक खत्म हो गया।
बिल्कुल, निश्चित रूप से बीएड के अभ्यर्थी से भी हम बात करेंगे। अंशु, आप बताइए कि क्या कहना चाहेंगे, जैसा इन्होंने कहा कि बाद में तो मेरिट, मेरिट बनेगी ही और जो क्वालिफाई करेगा वही बनेगा, तो आप इससे क्यों नहीं सहमत हैं?
सर, एक सीधी सी लाइन में हम कुछ बातें बताना चाहेंगे। जब एक लाख सैंतीस हज़ार पदों पर माननीय एपेक्स कोर्ट ने इनका समायोजन निरस्त किया तो राज्य सरकार ने उनको दो भागों में बांट दिया, अड़सठ पाँच सौ की वैकेंसी और उनहत्तर हज़ार की। अड़सठ पाँच सौ का विज्ञापन आता है, उस विज्ञापन में राज्य सरकार चालीस पैंतालीस का प्रतिशत, मतलब साठ और सड़सठ अंक का न्यूनतम अर्हता अंक निर्धारित करती है। उसके बाद इनको समस्या होती है, आप समझिए साठ और सड़सठ न्यूनतम अर्हता अंक डेढ़ सौ में आपको लाने हैं, उससे इनको समस्या होती है तो ये कहते हैं माई लॉर्ड आप तीस और तैंतीस प्रतिशत मतलब चालीस और पैंतालीस, समझिए अगर आप डेढ़ सौ में चालीस और पैंतालीस अंक प्राप्त करेंगे तो आप बेसिक के बच्चों को किस तरह की शिक्षा देंगे। जब आप खुद थर्ड डिवीज़न के अंक ला रहे हैं तो आपका पढ़ाया हुआ बच्चा कितने प्रतिशत का अंक लाएगा। सबसे पहली बात, आप अनुभव की बात करते हैं, ठीक है, आपके अनुभव पे आपको साढ़े बासठ अंक का भारांक मिल रहा है, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है, बिल्कुल ऐतराज़ नहीं है। लेकिन आप जिन विद्यालयों में पढ़ा रहे हैं उन्हीं विद्यालयों के पढ़ाए हुए आपके सिलेबस से अगर परीक्षा आती है, पेपर आता है, तो आप उसमें नब्बे और सत्तानबे का अंक नहीं ला पाते हैं।
जी शैलेश।
परीक्षा में हम भी अपीयर हुए, आप भी अपीयर हुए, किसी को मेल नहीं किया गया कि ये न्यूनतम अर्हता अंक लगेगा। आप एक पेपर में अपीयर होते हैं तो जाहिर सी बात है पास होने के लिए, मैक्सिमम गेन करने के लिए, ना कि मिनिमम गेन करने के लिए। भाई मिनिमम हमने भी नहीं गेन किया, हमें भी सरकार ने बताया नहीं। मैं मानता हूँ सरकार की इसमें कमी है कि सरकार को पहले डिसाइड करना चाहिए था, लेकिन ये सरकार का विशेषाधिकार है, सरकार उसे कब डिसाइड करती है। और जिससे भाई हमारे आकाश पटेल भैया ने कहा कि वो उत्तीर्णांक है, तो भैया वो उत्तीर्णांक नहीं है।
खेल खत्म होने के बाद क्या डिसाइड होता है?
उसी बेसिक शिक्षा नियमावली में लिखा है कि न्यूनतम अर्हता अंक मतलब minimum qualifying mark. Passing mark शब्द का यूज सिर्फ high school, inter, BSc, graduation आपके एकेडमिक कैरियर में किया जाता है, जहां पर आपको पास होना होता है। पास होने का मतलब कभी भी ये नहीं होता है कि आप किसी भी नौकरी के लिए दावेदारी कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम
उसमें पास नहीं हो क्या करना है?
शैलेश, आकाश पटेल से भी बात कर लेते हैं।
क्वालिफाइंग मार्क का मतलब होता है कि आप नौकरी में दावेदारी करने जा रहे हैं। तो ये मिनिमम डिफरेंस है।
जी बिल्कुल। आकाश, आप बताएं, आप क्या कहना चाहेंगे इसे लेकर, जो बात शिक्षा मित्रों ने कही कि क्वालिटी तो बाद में डिसाइड हो ही जाएगी, आपके बीएड के साथ ही कहते हैं कि अगर इस तरह करेंगे तो क्वालिटी टीचर्स कैसे मिलेंगे, आप इसे कैसे देखते
<laughs> देखिए, क्वालिटी बहुत अच्छी बात है, क्वालिटी मेंटेन रखनी चाहिए। प्राइमरी अध्यापक बनने के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद नई दिल्ली एक न्यूनतम योग्यता निर्धारित करती है और उसने निर्धारित किया है कि आप एक प्राइमरी शिक्षक के लिए एक दो साल का ट्रेनिंग सर्टिफिकेट कर लीजिए। इनका तो ट्रेनिंग सर्टिफिकेट खैर पूरा नहीं है, इसीलिए एनसीटी ने कहा कि छः महीने का आप ब्रिज कोर्स कर लीजिए। खैर उस पर बाद में आएंगे। पहले तो ये समझिए कि उसने एक न्यूनतम योग्यता निर्धारित कर दी, वो गवर्निंग बॉडी है। और यहाँ पर इसके पहले तमाम एक लाख करीब डेढ़ लाख भर्ती उत्तर प्रदेश में हो चुकी हैं, जिसमें ये परीक्षा थी ही नहीं। तो अब आप अगर योग्यता की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब वो सब अयोग्य हैं। भाई वहाँ तो ये परीक्षा थी नहीं। वहाँ पे राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद नई दिल्ली के शर्त के अनुसार केवल टीईटी और बीटीसी जिसके पास थी, टीईटी परीक्षा उन्होंने पास की और शिक्षक बन गए। वहाँ परीक्षा नहीं थी, इसका मतलब वो सभी अयोग्य हैं।
हैं? आप क्या कहना चाहेंगे, आप बताएं उबैद, आप क्योंकि कहते हैं कि कट ऑफ जो है बाद में तय की गई ये उचित नहीं है, तो आप अब इसे कैसे देखते हैं?
ठीक है
आपके साथी कहते हैं कट ऑफ होनी चाहिए क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन की बात आती है, बच्चों को अच्छे शिक्षक मिले।
देखिए, कट ऑफ तो होनी चाहिए, कट ऑफ नहीं, ये पासिंग मार्क जो लेटर जा रही हो तो उसमें भी पासिंग ही मार्क लिखा है, कट ऑफ तो बाद में बनेगी, क्योंकि वही जैसे बताया कि एक लाख अगर अभ्यर्थी पास हो जाएंगे तो सबको तो नौकरी मिलेगी नहीं, वो तो बाद में कट ऑफ है, मगर पासिंग मार्क के लिए एक, एक सीमा होनी चाहिए कि कितने पे आदमी पास हो।
जी। ठीक है शैलेश, मैं थोड़ा शिक्षा मित्र जी इस प्रक्रिया के बाद हम स्टूडियो की ओर रुख करेंगे। ठीक है शैलेश, देखिए जब आप सारे अभ्यर्थियों से वहां बात कर रहे थे, सारे दावेदारों से बात कर रहे थे, तो जहन में सिर्फ एक बात आ रही थी कि किस तरीके से पूरी व्यवस्था काम करती है, शिक्षकों जिनको नौनिहालों का भविष्य निर्माण करना है उनको कैसे अदालतों की चौखटों पर जो उनका पूरा श्रम है, जो उनकी पूरी जवानी है, उसके लिए वो वहां पर बर्बाद हो रहे हैं। लेकिन ये जो बच्चों का भविष्य बनाना रिजवान, जो अर्हता की जो बात की जा रही थी, आपकी नौकरी निश्चित तौर पर महत्वपूर्ण है, लेकिन वो जो प्रश्न है जो उठाया जा रहा है कि ज्यादा अच्छे शिक्षक मिले, ये बच्चों का अधिकार है, मौलिक अधिकार है, उस तरफ भी सोचना उतना ही जरूरी है जितना बेरोजगारी दूर करने के लिए। सिर्फ बेरोजगारी दूर करने के लिए किसी को शिक्षक तो नहीं बनाया जा सकता रिजवान।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपकी बात से बिल्कुल 110% सहमत करता हूँ, पूरी तरह से सहमत करता हूँ।
हम्म
लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस इस मामले को समझने के लिए, इस मामले को पूरा समझने के लिए कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक लाख सैंतीस हजार शिक्षा मित्रों का समायोजन क्वेस किया और एक पार्ट, दो पार्ट में भर्ती करने का आदेश दिया। आप भर्ती नहीं कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि दो बार में भर्ती करिए, आपने एक पार्ट 40 और 45 पे किया अभी छः महीना पहले।
हम्म
अब मैं सवाल पूछना चाहता हूं आपसे भी और पूरे प्रदेश से, जो आप सोशल मीडिया पे एक र्यूमर फैलाने का काम और मीडिया पे एक र्यूमर फैलाने का काम किया जा रहा है कि शिक्षा मित्र अयोग्य है।
जी
मैं केवल इतना कहना चाहता हूं कि जो भर्ती आपने छह महीने पहले की 40 और 45 पे, क्या वो क्या वो अध्यापक योग्य नहीं थे?
जी
अगर वो अध्यापक योग्य नहीं थे तो आपको उनको बाहर लाना चाहिए।
जी
दूसरी चीज, मैं मैं एक एग्जाम्पल देता हूं आपको, आर्टिकल 14, आप कोई भी कोर्ट और कोई भी सरकार संविधान के ऊपर नहीं जा सकती।
जी
आर्टिकल 14 का अल्ट्रा वायरस हो जाएगा, आर्टिकल 14 का उल्लंघन हो जाएगा अगर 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 आपने इस भर्ती में अगर हाँ समानता का अधिकार, समान, मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं साहब, बोल बोल लेने दीजिए, बोल लेने दीजिए।
आर्टिकल चौदह क्या कहता है? आर्टिकल चौदह समानता की बात करता है, तो समानता कहाँ उसमें आ रही है? आर्टिकल 14 तो वायलेट नहीं होता, आर्टिकल 14 सबका राइट है, आर्टिकल 14 सबका राइट है।
आप लोगों की आदत यही है, भारतीय जनता पार्टी की आदत यह है कि वो बोलने नहीं देते अपने
चलिए
अरे भाई
सामने, बोल
रिजवान आप अपनी बात करिए।
आर्टिकल 14 तो बोलिए ना आप,
लेने दीजिए। मैं मैं आर्टिकल
पांडे जी आ रहा हूं आपके
आर्टिकल 14 को कहाँ
14 पे मैं
पास, पांडे जी आ रहा हूं आपके पास।
समानता में ला रहे हैं?
पांडे जी रिजवान को बात कर लेने दीजिए।
मैं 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 बोल समझाना चाहता हूं।
जी रिजवान जल्दी। हम्म
दो दो समान अभ्यर्थी, दो समान अभ्यर्थी, दो समान अभ्यर्थी, एक अभ्यर्थी को जो सुप्रीम कोर्ट से निकाले गए सेम है, सारी चीजें सेम है, एक को आपने 40-45 पे भर्ती कर दिया और एक से आप कहते हैं कि 60 परसेंट, साठ और पैंसठ लाओ, ये गलत है।
ठीक है
एक अभ्यर्थी से आपने कहा कि हम परीक्षा के बाद उसको आपने बता दिया कि 40 और 45 आपसे लेंगे, आप ला पाओगे तो आपको अध्यापक बनाएंगे, और एक अभ्यर्थी को आपने बताया ही नहीं।
जी
क्यों? क्योंकि उसके दिमाग में पहले से फीड था कि हम मुझे 40 और 45 का क्राइटेरिया क्रॉस करना है।
जी
एक नहीं, प्रदेश के अंदर हजारों उदाहरण मैं आपको बता सकता हूं, बाय नेम बता सकता हूं।
ठीक बात है।
एक नीलेश शुक्ला और शैलेश शुक्ला, अब रायबरेली का एक मामला है, दो सगे भाई हैं, दोनों भाइयों का समायोजन माननीय सर्वोच्च न्यायालय से केस हुआ 25 जुलाई 2017 को।
जी। हम्म
दोनों ने पिछली भर्ती में बहुत मेहनत की और एक बच्चे का, एक भाई का सड़सठ अंक आया और एक भाई का छाछठ अंक आया, जिसका सड़सठ नंबर आया था। मैं ओरिजिनल बात कह रहा हूँ, ये कोर्ट में रखी गई ये बात मैं बता रहा हूँ आपको, आज जो बहस में ये मुद्दा रखा गया, सड़सठ अंक जिसका आया उसको आपने अध्यापक बना दिया अब से छह महीना पहले, जिसका एक अंक कम रह गया था उसने इस बार क्या किया, बहुत मेहनत की, बहुत मेहनत की, विद्यालय से छुट्टी ले ली, अपना अपना मानदेय भी उसने नहीं लिया सरकार से और कोचिंग चला गया, और इस बार वो अट्ठासी नंबर लेके बैठा है।
जी जी रिजवान। हम्म जी रिजवान
फिर आप उससे कह रहे हैं कि नहीं साहब आप नब्बे लाओ, दो अंक और ले आओ, ये गलत है।
जी ये दरअसल ठीक है रिजवान, रिजवान बिल्कुल
मतलब परीक्षा कराने के बाद गलत है। और कोर्ट में जब ये चीज गई, कोर्ट ने पाया, उनतीस मार्च को जजमेंट दिया, कोर्ट ने ये पाया कि समानता के अधिकार का उल्लंघन सरकार कर रही, जो कानून आप बना रहे हैं उन कानूनों का पालन।
ने इसका संज्ञान लिया। ठीक है अशोक, अशोक जी, अशोक जी मैं आ रहा हूं, मैं अशोक पांडे, मोहित मिश्रा और रईसुद्दीन आपसे लूंगा आखिरी टिप्पणी।
जो सवाल अभ्यर्थियों की तरफ से उठाए गए इसमें से गलत किसको कह सकते हैं आप? सबके अपने तर्क हैं, सबके अपने पक्ष हैं, सबकी अपनी अपेक्षा है, सबकी अपनी अर्हताएं हैं, सबकी अपनी योग्यताएं हैं, जो आपने तय की समय समय पर बदली, जिसकी वजह से ये दिक्कत सामने आ रही है। कहीं मत जाइएगा, छोटे से ब्रेक के बाद तुरंत आ रहे हैं, लौट कर जवाब लेंगे। तो राजनीति में एक बार आप सबका फिर से स्वागत है। वक्त थोड़ा कम है, मैं सीधे शैलेश आपकी तरफ रुख करूंगा। आपके पास तीनों जो दावेदार हैं वो हैं, उनके अपने तर्क हैं और किसी भी तर्क को गलत नहीं ठहराया जा सकता। ऐसे में आखिर रास्ता क्या, क्योंकि इस मसले की जितनी परतों तक आप पहुंचे हुए हैं, मैं फिर कह रहा हूं कि शायद ही उत्तर प्रदेश में कोई ऐसा बंदा होगा जिसने इसको इस तरीके से कवर किया हुआ। आपके लिहाज से आखिर क्या कर सकती है सरकार?
देखिए राजीव, अब क्योंकि मामला इस समय कोर्ट में है तो फैसला कोर्ट को ही लेना है।
हम्म
जो गलतियां शासन के स्तर से की जा चुकी हैं पहले ही, बस इतना उन्हें ध्यान देना होगा कि अगली जो भर्तियां हैं उनमें इस तरह की गलतियां ना की जाए किसी भी भर्ती में, जिससे लाखों अभ्यर्थी अधर में ना लटका रह जाए।
जी।
क्योंकि जो होना था हो चुका, अब तो कोर्ट को फैसला लेना। अट्ठारह तारीख को फिर से सुनवाई होगी। बीटीसी बीएड का पक्ष सुना जा चुका है, शिक्षा मित्रों का पक्ष आज सुना गया लेकिन सुनवाई पूरी नहीं हुई। अट्ठारह को फिर से सुनवाई होगी और उम्मीद की जा रही है कि तीनों पक्षों की बात जब पूरी हो जाएगी तो उसके बाद जल्द ही कोर्ट अपना फैसला भी सुना देगी। तो सभी की निगाहें हैं कि कोर्ट अब क्या फैसला सुनाती है, क्या कट ऑफ में राहत दी जाती है या नहीं, क्या बीएड वालों को लेकर जिस तरह से याचिका पड़ी है उसमें किसी तरह का फैसला आता है या बीएड वालों को राहत मिली रहेगी।
ठीक है,
ये सारी चीजें अब कोर्ट के निर्णय के अधीन है।
ठीक है,
लेकिन भविष्य के लिए अगर कुछ हो सकता है तो सिर्फ इतना कि सरकार को, विभाग को तय करना होगा कि कहीं पर भी कोई भर्ती निकाले उसमें कोई ऐसी खामी ना छोड़ दे, कोई ऐसा टेक्निकल पॉइंट ना छोड़ दे जिसकी वजह से वो कोर्ट में चैलेंज की जाए और बाद में अभ्यर्थी इसी तरह सड़क।
ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है शैलेश, ये बिल्कुल सही बात है। ये तो ये तो रही बात भविष्य की, और जो बात आप कह रहे हैं कि अदालत का जो आदेश आएगा, हम उम्मीद करते हैं कि अदालत से न्याय की अपेक्षा होती है, कई बार जिसके खिलाफ जाता है वो उसको अन्याय मान सकता है, तो जिनको अन्याय का भाव जिनके अंदर आता है उसके लिए जिम्मेदार सरकारी व्यवस्था और सिस्टम होगी। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस चर्चा को, इस तरीके के मुद्दे को हम लोग उठाते रहेंगे ABP Ganga के स्क्रीन पर, और जितना हो सकता है हम इस पर काम करेंगे। हमारे पास वक्त इतना ही था, माफी चाहते हैं। और इस चर्चा के बाद आखिर में हम कह सकते हैं, आप सबका शुक्रिया अदा करने के बाद, कि बेरोजगारों की फौज के सामने नौकरियां रेगिस्तान में पानी की चंद बूंदों की तरह हो चुकी हैं। लेकिन जब बात शिक्षक की भर्ती की हो तो योग्यता ही पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। शिक्षकों के हाथों में ही बच्चों का भविष्य होता है। भविष्य की गुणवत्ता के लिए अध्यापकों की गुणवत्ता बेहद अहम है। शिक्षक भर्ती का पैमाना भी सिर्फ गुणवत्ता ही हो सकता है। ऐसी सूरत में अगर शिक्षा मित्रों या बीटीसी के लोगों को लगता है कि वो रेस से बाहर हो जाएंगे तो शिक्षा मित्रों को तो सिस्टम को इन शिक्षा मित्रों के समायोजन की कोई नई व्यवस्था तलाशनी होगी, क्योंकि रोजगार उनके लिए भी जरूरी है और उनका हक भी है।
तो आज राजनीति में बस इतना ही। कल हम फिर हाजिर होंगे किसी नए मुद्दे के साथ में। तब तक आप देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।